हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल VEER science project में। तो अभी चिलचिलाती बबला मुंह की तरह जो आप देख रहे हो ना, ये हमने स्टूडियो में अपने पीछे वॉल लगाया है और वॉल पे लगाया है प्रोफाइल लाइट, और इसमें जो VU मीटर लगा हुआ है ना, शायद ही इतना बड़ा VU मीटर आपने कभी देखा होगा। तो मुझे देख के आप करोगे क्या, बस असली मजे लाइट्स के लो। तो बहुत सारे मोड्स है इस लाइट्स में, आप भी इसको इंस्टॉल कर सकते हो और मजे ले सकते हो भाई। और दीपावली में घर में लगाओ भाई, डीजे बना दो, मतलब मजा ही आ जाएगा ऐसा कुछ करने का। तो शुरू करेगा वीडियो, आपको दिखाते हैं। फिलहाल एक छोटा सा कॉपीराइट हटा हुआ सॉन्ग लगाते हैं और उसको बजा के दिखाते हैं, और इसके बारे में और बहुत सारी आपको जानकारी देते हैं कि इसके जो आप मोड्स देख रहे हो ना, फिलहाल तो ये मेरी आवाज पे चल रहा है, बट ये दुनिया की हर एक आवाज सुन के उसके हिसाब से काम कर सकता है। आप तो समझ ही रहे हो भाई कौन कौन सी आवाज की बात कर रहा हूं मैं, मतलब कुत्ते की भौं भौं हो या बिल्ली की म्याऊं म्याऊं, ठीक है। और पैटर्न्स की कमी नहीं है भाई इस डिवाइस के अंदर। तो ये डिवाइस हम आपको इंस्टॉल करना और इसको बनाना कैसे है, इसको लगाना कैसे, फिट कैसे करना है और इसके खर्चे कितने हैं ना, तो सारी चीजें बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, जंतर मंतर करते हुए स्पीकर्स को ऑन करते हैं। अब सिर्फ स्पीकर के साउंड से चला के दिखाते हैं, बाकी तो सिस्टम्स जो है ना पर्टिकुलर जो जो इसमें है वो सारी चीजें आपको हम दिखाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसके अलग अलग मोड से, मतलब इक्वलाइजर्स आप कैसा चाहते हो पहले तो उस टाइप का सेट कर सकते हो, उल्टा सीधा टेढ़ा मेढ़ा, मतलब हर तरीके से। अब कैमरा ब्लर हो जा रहा है भाई, ज़्यादा दे रहा है। और ये भी एक डिस्को वाला इक्वलाइजर है। ठीक इसी तरीके से आप भले मतलब अलग अलग टाइप के इसमें जो सिस्टम चाहते हो उस तरीके से कर सकते हो। और then सबसे पहले मैं बजाता हूँ म्यूज़िक जो मैंने आपसे कहा था। थोड़ा लाइट का फील नहीं आ पा रहा, मतलब लाइट कैमरा सही पकड़ नहीं पा रहा, नाइट मोड पे आ गया, बट जो दिखा सकते हैं तब भी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको। बाकी सामने से ज़्यादा ही खूबसूरत है इसका कलर।
तो गाना समाप्त और काम समाप्त। तो यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख रहे होगे, छोटा सा मैंने साइड पे कर दिया, तो मैं आपको अलग अलग कलर्स चेंज करके दिखाता हूँ रूम का। तो ये ऑरेंज है हमारा, green, red, yellow, pink, sky blue और ये प्योर वाइट। कैमरे में समझ में नहीं आ रहा होगा बट ये कर रहा है। और इसकी ब्राइटनेस को भी आप कम और ज़्यादा कर सकते हो, मस्त ऐसे बिल्कुल, मतलब जितना अंधेरा चाहो उतना अंधेरा कर सकते हो आप, और जितना ब्राइट हो। कैमरा ऑटो फोकस हो रहा है, आपको इसी से अंदाजा लग जाएगा। तो ये हो गया। बाकी अब मोड्स पे चलते हैं। ये ऑटो पे आपने ट्रिप कर दिया और अलग अलग डिजाइन देखो आप, मजे लो, ठीक है। ऐसे ही आप इसके पैटर्न्स को ऑटो पे करके चेंज कर सकते हो, नहीं तो पर्टिकुलर एक एक पैटर्न्स, जैसे कि अब मुझे पांच नंबर की लाइटिंग बड़ी पसंद है। तो ये लाइटिंग मोड जो आप देख रहे हो ना, ये देखने में बहुत खूबसूरत है। इसकी स्पीड को भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो इसी मतलब मोबाइल के ऐप के थ्रू। मतलब जैसे कि अभी ये स्लो स्लो चल रहा है, फिलहाल मैंने वीडियो टू एक्स पे करके रखी हुई है। और आप इसकी स्पीड को धीमा, तेज और जितना भी हाई फाई करना चाहो उस हिसाब से आप कर सकते हो। पैटर्न्स इसमें इतने हैं कि आप परेशान हो जाओगे भाई, मतलब देखते देखते। तो कोई भी सिलेक्टेड पैटर्न्स आप यूज़ कर सकते हो, और नहीं चाहिए तो आप ऑटो मोड पे लगा के ये पैटर्न्स चेंज कर सकते हो। और अगर वो भी नहीं चाहिए, आप चाहते हो कि आपकी वॉल पे एक सिंगल कलर रहे या घर के अंदर सिंगल कलर रहे, तो उसको भी आप पर्टिकुलर यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। तो सारी चीज़ों की आज़ादी देता है हमको ये डिवाइस। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं वीडियो। तो ये हमारा S P one zero seven controller है, ठीक है। ये हमारा पिक्सल एलईडी को चलाने के लिए कंट्रोलर है। पिक्सल एलईडी जो हमारी प्रोग्रामिंग एलईडी आती है, ये उसी का कंट्रोलर है। और ये बहुत टाइम से पड़ा था भाई, काला पीला नीला हो गया, और आज इसका इस्तेमाल करेंगे और इसमें कनेक्ट करेंगे हम ये पिक्सल एलईडी के रोल्स। ये एक एक रोल जो हमारा है पाँच पाँच मीटर का है, ठीक है, और तीन सौ एलईडी पर रोल है। तो एक मीटर में हमको मिलती है सिक्सटी एलईडी। तो हम छः मीटर एलईडी कनेक्ट करेंगे इसमें। और कॉस्ट भी बता देता हूँ भाई, लगे आप अगर फालतू के पैसे हो आपको भी उड़ाने हो। फिलहाल मेरे पास कंट्रोलर पड़ा हुआ था और आपको कुछ दिखाना था, इसलिए पैसे खर्चे करने पड़ेंगे।
बारह सौ पचास रुपये का एक चरखी हमको मिला था और ये पच्चीस सौ रुपये का दोनों आया था हमारा, ठीक है। अमेजोन मतलब अमेजोन से हमने लिया था इसको, तो आप भी इसको परचेज कर सकते हो या लोकल मार्केट में देख सकते हो। तो इसका सारा कनेक्शन कैसे करना है और क्या करना है वो मैं बताता हूँ। फिलहाल मैं ये लेकर आया हूँ, ये अपनी वॉल के लिए। ये जो आप बीच में पट्टी टाइप की देख रहे हो, ये एक्चुअली हमारी प्रोफाइल लाइट है, ठीक है। तो इस प्रोफाइल लाइट को मैं लेकर आया था इस वॉल में सेट करने के लिए, बट अब इस पर हम लगाएंगे डिस्को वाली लाइट। तो अलग अलग माहौल के हिसाब से यहाँ पे कलर्स चेंज करेंगे और ये म्यूजिक से चलती है, मतलब जो भी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ ये उसे सुनता है और उसके हिसाब से भी रिएक्ट करता है। तो सारा कनेक्शन दिखाते हैं और कनेक्ट करने का तरीका दिखाते हैं, तो आप भी अपने घर में लगा सकते हो और मोबाइल ऐप से कंट्रोल कर सकते हो। फुल्ली स्मार्ट गैजेट है। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो ये हमारा S P one zero seven एक कंट्रोलर है। इसमें कनेक्शंस देखो आप, जहाँ पे जी एन डी लिखा है यहाँ पे माइनस, डेटा पे मतलब डेटा पिन देना होता है, और साइड में वी सी सी लिखा होता है, वहाँ पे हमको क्या कहते हैं अपनी मतलब एल ई डी कंट्रोलर लगाना होता है। और इसको इधर से आप इनपुट वोल्टेज देते हो चलने के लिए, और यहाँ से आप सारे तार जोड़ते हो एल ई डी के। तो पेज से ऐसे ढीला करना होता है, स्क्रू ड्राइवर से आप बैक साइड से कर सकते हो। और then यहाँ पे ऑक्स जैक है, मतलब इसमें आप ऑडियो इन भी कर सकते हो और उसी से ऑडियो आउट भी ले सकते हो। मतलब कोई भी आप यहाँ पे ऑक्स केबल लगा दोगे तो भी ये डायरेक्ट चलेगा। फिलहाल तो ये माइक्रोफोन से भी ऑपरेट हो जाता है, बट अगर आप माइक्रोफोन से नहीं चाहते हो कि वायरलेसली चले और ऑक्स से चले तो उसको भी कंट्रोल कर सकते हो। मतलब ऑक्स से चलेगा तो डायरेक्ट ये आपके वॉइस जो आती है मतलब स्पीकर की वो लेगा। और ये हमारी पिक्सल एल ई डी, इसमें जो आप पाँच पाँच तार देख रहे हो ना, इसमें दो तार तो कॉमन है, मतलब ये वाइट वाला जो हमारा है वो माइनस है और ब्लैक वाला भी माइनस है, तो माइनस प्लस इसमें ऐसे ही निकला हुआ है, और डेटा वाला हमारा ब्लैक वायर है। अब इसमें देखिए सारी एल ई डी बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, मतलब एड्रेसेबल वो एल ई डी है हमारी, इसमें सबकी एक खुद के एड्रेस है, तो एड्रेस के हिसाब से चलती है। तो कनेक्शंस दिखाता हूँ, बिल्कुल सिंपल है। और सारी एल ई डी में एक बहुत कॉमन सी चीज़ भी बताऊँगा जो बहुत ज़रूरी होती है। तो देखिए ग्रीन वाला वायर जो दिखा रहा हमारा वो डेटा पे लगाना है, ठीक है। अब आपने इसको डेटा पे लगा दिया, इसका काम खत्म हो गया। बाकी के जो दो लाल इसमें और दो काले हैं, मतलब वाइट वाला मिला के, ये एक्चुअली इसलिए है ताकि एल ई डी पे जो लोड पड़ता है उस पर वायर पे लोड ना आए। तो ग्राउंड पे देखिए इसको मैंने आउटपुट में कनेक्ट कर दिया, और ये पाँच वोल्ट से ऑपरेट होने वाली एल ई डी है, तो डायरेक्ट पाँच वोल्ट से ही चलाएंगे, इसमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं करेंगे। बारह वोल्ट आपने लगा दिया तो कंट्रोलर तो बचा रहेगा, पर एल ई डी ज़रूर उड़ जाएगी क्योंकि ये पाँच वोल्ट से चलनी है। तो सारा काम डन हो गया। अब इसको हम दे रहे हैं फाइव वोल्ट की सप्लाई, ठीक है। तो कनेक्टर लगा लिया है, कनेक्टर नहीं है, डायरेक्ट इसको टाइट करने जा रहा है इसमें। तो यहाँ पे कट किया और टाइट कर लेते हैं हम इसको। तो यहाँ पे जहाँ पे बारह वोल्ट प्लस लिखा हुआ था वहाँ पे फाइव वोल्ट हमने डाल दिया इसमें, और जी एन डी जहाँ लिखा हुआ है ग्राउंड वहाँ पे माइनस डाल दिया। Then बस काम हमारा ऑलमोस्ट इसका कनेक्शन जो था यहाँ पे डन हो गया, ठीक है। अब इसको टाइट कर देते हैं और काम इसका ख़त्म करते हैं।
अब पावर सप्लाई को हम देते हैं, मतलब अपने क्या कहते हैं पावर देते हैं। तो सप्लाई को जैसे पावर दिया, देखिए इसमें जो मतलब कंपनी से फिटेड है, हमारा डिफ़ॉल्ट फंक्शंस हैं वो रन करना स्टार्ट कर चुके हैं मतलब खुद से। तो पिक्सल एलईडी हमारी चेक भी हो गई, सारे कलर भी चेंज हो रहे हैं, ठीक। तो अब इसको किस तरीके से हम इंस्टॉल करेंगे अपने उसमें, आर जी बी और जी बी का कलर आप देख ही रहोगे कितना ऑथेंटिक आ रहा है। लाइट बंद कर दिया यहाँ पे और भी आपको अच्छा जज हो रहा होगा। तो ब्राइटनेस इसकी बहुत ही अच्छी है, ब्राइटनेस को भी आप कंट्रोल कर सकते हो ऐप के थ्रू, मतलब कुछ एक्स्ट्रा या एडिशनल काम नहीं करना है। तो आगे के काम पे आते हैं। तो यहाँ पे इसमें आप देख रहे हो ये ऊपर क्यू आर कोड बना हुआ है। तो आप अपने मोबाइल में इंटरनेट स्टार्ट कीजिए, मोबाइल का ऐप खोलिए और कैमरा खोलिए। कैमरे से जैसे ही आप इसको स्कैन करोगे एक छोटा सा लिंक दिखाई देगा, इस लिंक को आप डाउनलोड करोगे तो इसकी ऐप खुल जाएगी। मतलब यहाँ पे मैंने प्री इंस्टॉल करके रखी हुई है, बट आप देख लो ऐसे ही खुलेगी, फिर इंस्टॉल कर लेना है। Then यहाँ से अब मेरे में तो अनइंस्टॉल दिखा रहा है क्योंकि हमने इंस्टॉल करके रखी है। उसके बाद आपको जाना है सीधा ऐप के अंदर, ये एलईडी क्लाउड करके जो ऐप है हमारी, इसको ओपन कर लेना, then okay कर देना। और ये ब्लूटूथ ऑन करने की परमिशन मांग रहा है, इसको अलाउ कर दीजिए और ये ब्लूटूथ ऑन होगा क्योंकि ब्लूटूथ से कनेक्ट होती है। तो अब नीचे आप देख रहे हो सेगमेंट लिखा हुआ है, ठीक है, इसको हम बाद में बताएंगे, पहले आप कंट्रोलर देखो। यहाँ पे कंट्रोलर आ गया, इसको then एक बार टैप करोगे आप कनेक्ट हो जाएगा। अब इस एलईडी के बारे में करते हैं, जैसे हमको छः लाइनें लगानी है, मान लीजिए जैसे भी मैंने पहले तो फिलहाल आरजीबी, आप देखो यहाँ पे ये R G B Y G B जो लिखा हुआ है, मतलब कि पहली एलईडी किस कलर से स्टार्ट होती है वो उसी के लिए है। तो यहाँ पे ऑटो मोड चल रहा है, then selective पे देखिए मैंने ऑरेंज दबाया तो ग्रीन जल रही, ग्रीन दबाया तो कुछ और। तो ये आरजीबी का चक्कर है, तो हम यहाँ पे पीछे जाके इसको चेंज कर लेंगे। आरजीबी से हटा के मैंने इसको कर दिया जीआरबी पे, मतलब पहली ग्रीन। और then उसके बाद देखिए इसका कलर एकदम परफेक्ट हो गया, मतलब मैं जो चाह रहा हूँ उसी के हिसाब से ही काम कर रहा है। तो इंस्टॉलेशन दिखा दिया। अब आते हैं आगे, यहाँ पे आप देख रहे हो स्ट्रिप और मैट्रिक्स दोनों दिखा रहा है। तो और स्पीकर के साउंड भी आप सुन रहे हो, मैं धम धम कर रहा हूँ, मतलब मैं ठोक रहा हूँ। इस समय मैंने नीचे से म्यूज़िक मोड पे कर दिया इसको, तो ये म्यूज़िक मोड पे है। तो then matrix और स्ट्रिप दोनों ही पे कर सकते हो। स्ट्रिप पे आप करोगे तो आपको कटिंग नहीं करनी, बिल्कुल सीधे सीधे स्ट्रिप पे चलेगा इक्वलाइजर। और ये ऊपर से मोड है।
तो ये पूरा सर्किट हमारा चलेगा किसी पावर सप्लाई से, और पावर सप्लाई के नाम पे आप फाइव वोल्ट का अडॉप्टर ले सकते हो। बट अडॉप्टर में एक चीज़ याद रखिएगा, इस एलईडी को चलने में चाहिए होती है अच्छी खासी पावर। तो दो स्ट्रिप चलाने के लिए कम से कम पचास से साठ एम्पेयर का आपको अडॉप्टर लेना होगा, और वह अडॉप्टर कम से कम बारह चौदह सौ रुपये का आएगा। तो उतने पैसे बर्बाद करने से अच्छा है आप भी मेरी तरह जुगाड़ कर लो जो कि बाकी चीज़ों में काम आ जाए। तो वो जुगाड़ है ये हमारा कंप्यूटर का एस एम पी एस, ठीक है। ये एस एम पी एस भाई हमको दो वोल्ट, चार वोल्ट, दस वोल्ट, पंद्रह वोल्ट सब कुछ दे देता है, मतलब सारी पावर सप्लाई इसमें मिल जाती है। फिलहाल ये पाँच सौ वाट का एस एम पी एस है, साढ़े तीन सौ रुपये का मिलता है, और मैंने पुराने कंप्यूटर से निकाला हुआ है। और इसमें क्या कहते हैं कलर्स का बताते हैं, इसे पैंतालीस एम्पियर हमको पाँच वोल्ट का आउटपुट देगा करंट का, तो पैंतालीस एम्पियर इनफ है हमारी लाइट्स को चलाने के लिए, हम इसको यूज़ कर लेंगे। अब कलर्स कोड पे जाते हैं, तो इसमें आप तार देख रहे हो, इसमें ब्लैक कलर का वायर और येलो वायर जो है वो हमारा बारह वोल्ट का, येलो वाला बारह वोल्ट का है, तो ये यूज़ नहीं करना। रेड वाला जो वायर है और ब्लैक वाला वायर जो है वो फाइव वोल्ट का है। तो कोई भी रेड वायर पकड़ लो आप और एक ब्लैक वायर, डायरेक्ट कनेक्शन उठा के कर दीजिए, स्टार्ट हो जाएगा। आप इस एस एम पी एस को डायरेक्ट स्टार्ट कैसे करोगे मैं वो भी बता देता हूँ। तो इसमें आप ध्यान से देख रहे होगे, ये एक ब्लैक वायर है और एक ग्रीन वायर है, ठीक है। ये ग्रीन वायर ही इस एस एम पी एस को ऑन करता है डायरेक्ट, मतलब बिना पी सी में लगाए हुए। तो आपको ग्रीन और ब्लैक वायर को एक साथ शॉर्ट कर देना और ये S M P S start हो जाएगा। चलिए मैं करके दिखाता हूँ आपको।
तो ये हमारा एस एम पी एस, इसमें ढेर सारे लाल पीले नीले वायर है, इसको इग्नोर करो। सबसे पहले आपको एक ग्रीन कलर का वायर जो कनेक्टर से कटिंग कर लेना है और किसी भी काले वाले वायर में अटैच कर देना है, ऐसे शॉर्ट कर देना मतलब। और एस एम पी एस पे आप जैसे टू ट्वेंटी वोल्ट तो स्टार्ट हो जाएगा। और ये पीले रंग का वायर जो दिखा रहा है ये बारह वोल्ट आउट करता है, इसको नहीं लेंगे हम। तो जितने भी पीले रंग के वायर है सारे बारह वोल्ट देंगे और जितने भी लाल रंग के वायर है वो हमको पाँच वोल्ट देंगे। तो यहाँ पाँच वोल्ट के लिए देखो आप एक सेलेक्ट कर लो, बिल्कुल ऐसे ही मैंने फ़िलहाल कनेक्ट करके निकाल लिया और इस पर कनेक्टर भी जोड़ दिया। तो सारे लाल हमारे जो होंगे वो क्या कहते हैं प्लस फाइव वोल्ट देंगे और उसी तरीके से सारे पीले वाले हमको आ, क्या कहते हैं बारह वोल्ट देंगे। तो हमने यहाँ पे कर लिया। अब एल ई डी पे एक चीज़ बहुत ध्यान से देखिएगा, अगर आपको VU meter बनाना है तो एल ई डी पे आप देख रहे हो जी एन डी और डेटा मतलब और फाइव वोल्ट दिख रहा है, और एक बीच में देखो आप छोटा सा एरो दिखाई पड़ रहा होगा जहाँ पे मैं अभी स्क्रू ड्राइवर रख रहा हूँ, ये एरो का डायरेक्शन दिखा रहा है कि एरो किस तरफ है। तो एल ई डी आप किधर भी कटिंग करो बिल्कुल जैसे ये जुड़ी हुई वैसे ही लगाना, मतलब ये जिगजैग नहीं होगी, एरो क्या कहते हैं दूसरे एरो की टेल की तरफ जाएगा। तो अब इस पर पैटर्न में क्या कहते हैं आप चाहे दस टुकड़े कर लो चाहे बीस। अब यहाँ पे फिलहाल मैं कटिंग करके आपको दिखाई देता हूँ कि कैसे कर रहा है। तो ये पेपर पे छोटा सा ड्रॉ किया, ये एल ई डी, इस पर देखिए एरो ऐसे बनी हुई है। तो हम चूंकि VU meter बना रहे हैं और इस पर अलग अलग मैट्रिक्स पैटर्न्स चाहते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आते हैं। तो ये लास्ट में जो हमने आउट किया ये दिखा रहा हूँ डेटा, ये घूम के दूसरी वाली एल ई डी पे जाएगा, मतलब जहाँ से भी आप कटिंग करोगे और सारी चीज़ें आपको बराबर करनी है। तो डेटा हमारा डेटा की तरफ गया, बट अब एल ई डी का एरो देखो किस तरफ जा रहा है। तो एल ई डी का एरो नीचे की तरफ जा रहा है, मतलब ये जैसे सांप सीढ़ी होता है ना भाई, राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट इसी तरीके से कर रहा है। तो नीचे वाली एल ई डी ऊपर जाके कनेक्ट हो रही है, मतलब इनडायरेक्टली आप समझोगे तो ये एल ई डी कट नहीं रही है, डेटा टू डेटा चल रहा है। अगर इस सीक्वेंस को आप चेंज कर दोगे, मतलब एरो वाला अपोजिट कर दोगे, तो ये पूरा सर्किट डिफेक्टिव हो जाएगा, मतलब उल्टा सीधा काम करने लगेगा। तो यही पैटर्न आपको मतलब जितनी भी रो बनानी है, दस एल ई डी की या बीस एल ई डी की, मतलब VU meter जितना लंबा चौड़ा जैसा भी चाहिए उस।
तो हमने भाई जो प्रोफाइल लाइट थी, ठीक है, ये आपकी बारह एम एम की है, इसको मैंने कटिंग करके बिल्कुल अलग अलग कर लिया, ये आप देख रहे हो सारी। तो दो लेंथ लेकर आया था और इससे दो लेंथ से मैंने छः पीस बना ली कटिंग करके। तो आप अपने हिसाब से बना लेना जो नीड हो। और बताया था कि ये इसका कवर है डिफ्यूज़र, जिससे लाइट्स मतलब हमारी मस्त दिखती हैं, और इस इसी से हम कवर करेंगे। तो इसके अंदर चलिए अब एल ई डी लाइट्स को पहले फिक्स करते हैं, फिर इसके कनेक्शंस दिखाते हैं कि कैसे करना है।
तो ये हमारी बारह एम एम की प्रोफाइल लाइट हमने रख दी नीचे। अब इसमें हमको इस एलईडी लाइट को घुसोड़ना है और चूंकि बारह एम एम की ऑलमोस्ट ये एलईडी स्ट्रिप भी है तो जाने में बड़ी परेशानी कर रही थी भाई, थोड़ा सा दबा के मुझे लगाना पड़ा। नीचे इसमें क्या कहते हैं स्टिकर लगा होता है, मतलब ग्लू, और उसमें आप लगा सकते हो। प्रोफाइल लाइट चौड़ी भी आती है तो आप चौड़ी यूज़ कर लेना, बट मैं ले आया था इसलिए भाई आ, मुझे इसी से काम चलाना था। और मैंने थोड़ा बैंड कर करके इसको किसी तरीके से छः के छः में फिट कर दिया। मतलब थोड़ी सी दिक्कत हुई पर मैंने इसको चिपकाया नहीं, बट दबा के अंदर कर दिया और कटिंग कर लिया। अब यहाँ पे आपको फास्ट स्पीड में दिखाते हैं कनेक्शंस। तो जैसे मैंने जिगजैग कनेक्शंस आपको दिखाया था स्टार्टिंग के, वैसे मैंने एक पतला वायर लिया। डेटा के लिए आपको लंबा चौड़ा या मोटा वायर नहीं लेना। Then दूसरी स्ट्रिप पे कनेक्ट कर दिया, मतलब राइट से लेफ्ट, ऐसे जैसे आप चाहो वैसे ही कर सकते हो। बट एरो का विशेष ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपका सारा पैटर्न कूड़ा हो जाएगा, मतलब जैसा आप चाहते हो वैसे चलेगा नहीं। तो यहाँ पे भैया फोर एक्स स्पीड ऑलमोस्ट चल रही है और डेटा टू डेटा मैं दिखा रहा हूँ। फिलहाल यहाँ सबसे पहले डेटा कनेक्ट कर रहे हैं और बाकी हमारी जो एलईडी डिस्कनेक्ट पड़ी हुई है, डिस्कनेक्ट का मतलब अभी प्लस माइनस सब एलईडी का लगा नहीं ना कटिंग करने के बाद, तो वो काम हम अभी लास्ट में करेंगे। और एलईडी को जो प्लस माइनस देना होगा हमको, वो हम देंगे अच्छा वाला, मतलब अच्छा इसमें तार डालेंगे ताकि वोल्टेज डाउन ना हो, क्योंकि सब पे आईसी लगी, हर एलईडी के अंदर एक आईसी है, इसलिए इतना ये लोड लेती है। तो इसके परफॉर्मेंस में किसी तरीके का इफेक्ट ना पड़े इसलिए इसको पावर सप्लाई भी अच्छी देनी पड़ती है और क्या कहते हैं हमारा वायर भी इसमें अच्छा लगाना पड़ता है। अगर आप हल्का वायर हल्का कनेक्टर दोगे तो और ये ज़रा सा भी हिल जाएगी तो मतलब डिस्कनेक्ट हो जाएगा या फिर पैटर्न फॉलो नहीं करेगा। और जितने भी हमारे कटिंग थे वहाँ पे हमने टेप लगा के इसको पैक कर लिया।
तो ये हमारे रेड और ब्लैक वायर मैं दस मीटर लेकर आए वन एम एम के पॉली कैप के, और इससे क्या कहते हैं हम इसकी पावर देंगे, ठीक है। तो चलिए इसको भी कनेक्ट करते हैं।
अब यहाँ पे हमने कुछ तार ऑलरेडी जोड़ दिए, बट आपको दिखा रहा हूँ ये छोटे छोटे पीसेस लिए हैं हमने प्लस माइनस के, चाहे तो आप डायरेक्ट कर ले ले सकते थे, यहाँ पे कोई इशू नहीं था। तो जी एन डी पे देखिए हमने ब्लैक वाला वायर लगा दिया है यहाँ पे, और क्या कहते हैं जहाँ पे फाइव वोल्ट प्लस लिखा हुआ है वहाँ पे रेड वायर। तो ऐसे ही लूप मतलब मैंने छोटे छोटे वायर्स निकाल लिए हैं फाइव वोल्ट के। आप चाहे तो एक ही वायर में सारे फाइव वोल्ट को कनेक्ट कर सकते हो। वन एम एम का वायर बहुत है इसको चलाने के लिए, बट उससे नीचे का नहीं लगाइएगा, नहीं तो परफॉर्मेंस में इशू आने की पूरी चांस है, क्योंकि ज़्यादा दूरी पे जाएगा तो वोल्टेज धीरे धीरे ड्रॉप होगा, तो वो एलईडी अलग अलग तरीके से नशे करने लगेगी, तो उस चीज़ से हम इसको बचाएंगे। तो सारे कनेक्शन यहाँ पे हमारे देखिए कनेक्शन डन हो गए। अब इसको फट से चलते हैं अपनी वॉल में इंस्टॉल करते हैं। तो आप फिलहाल कील या पेचकस, और ये हमारी ए डब्ल्यू एम पड़ी भाई पबजी वाली, तो इसको इग्नोर कर दो। तो यहाँ पे हमने अपने जो अकोस्टिक फॉर्म था उसके बीच में थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ा हुआ था, मतलब ग्लू नहीं डाला था कुछ जगहों पे पर्टिकुलर।
तो मैंने जो गैप दिया हुआ था उसी के अंदर इसको ईजिली ऐसे दबा दबा के फिट कर दिया। मुझे ना कोई हॉट ग्लू लगाना पड़ा, ना मतलब कोई डबल साइडेड टेप, ना कील मारनी पड़ी। और सारे तार जो थे डेटा वाले वो हमारे ऊपर दिख रहे थे, जो उनको दबा के हमने फोम के अंदर कर दिया। और ये सारे लाल और काले जो दिख रहे हैं आपको बाहर लटके, अभी इनको एक वायर से सिंगल से कनेक्ट करके एक साइड में कर देंगे। Then ये हमारी प्रोफाइल लाइट का डिफ्यूज़र है, इसको चुपचाप ऊपर एक बार रख रहे हैं और प्रेस करते हुए चले आओ आप नीचे, और ये लॉक होती हुई चली जाएगी बिना किसी रॉकेट साइंस के। तो एक एलईडी स्ट्रिप हमने आपको यहाँ पैक करके दिखा दिया, then काम ख़त्म इसका, ठीक है। इसी तरीके से आप छः के छः हो या दस हो तो आपके दस कर लो। और ये मोटा सा एक्स्ट्रा तार लगाया और अपना कंट्रोलर ज़मीन में फेंका हुआ है, और एस एम पी एस भी हमने ज़मीन में ही फेंक के रखा है फिलहाल, बाद में भी इसको हम सेट कर देंगे। और then patterns start हो गए, देखिए मज़े, मतलब स्टार्ट करते ही यही है। तो सारा हिसाब किताब जितना भी सब कुछ था, सारी डिटेल्स ही यहाँ पे आपको हमने दे दी। पैटर्न्स आप चूज़ करते जाओ, डिज़ाइन चेंज करते जाओ, मतलब जैसा दिल करे वैसे यूज़ करो। और देखने में ये सच में बहुत खूबसूरत है, कैमरे में इसकी उतनी खूबसूरती नहीं आ पाई जितना रियल में ये खूबसूरत है। और लाइटिंग की तो बात नहीं करो भाई, पूरा रूम चमकने लगेगा, इतनी रोशनी है इसमें। तो घर के अंदर लगाना हो तो घर के अंदर भी आप लगा सकते हो, और बाहर लगाना है तो भाई एलईडी याद रखिएगा वाटरप्रूफ नहीं है, संभाल के, तो वाटरप्रूफ पिक्सल लेना पड़ेगा और पैसे बहुत फालतू के बर्बाद हो जाएंगे। तो फिलहाल वो सब काम करने से अच्छा है जो चीज़ जहाँ के लिए बनी हो वहीं पर इस्तेमाल करें, यही बेहतर रहेगा मेरे हिसाब से। तो सारे यहाँ पे आप सीक्वेंस जितने भी थे मैं फास्ट करके ही दिखा रहा हूँ आपको, ये कर लो। और पर्टिकुलर ऐसा नहीं कि सारे सीक्वेंस चेंज होते रहेंगे, आपको जहाँ पे अच्छा लगता है वहाँ पे आप होल्ड कर सकते हैं। बाकायदा नंबर दिखाता रहता है कि कौन सा सीक्वेंस कितने नंबर का चल रहा है, तो उसके हिसाब से आप एडजस्ट कर लो, कोई क्षमता नहीं, एक बार में सेट हो जाएगा। बाकी अब यहाँ पे मैं VU मीटर पे सिलेक्ट करता हूँ। व्यू मीटर्स में भी मैंने बताया कि आप चाहे तो एक ही एलईडी में कई सेगमेंट्स कर सकते हो, मतलब ऊपर नीचे। और यहाँ पे ऑटो मोड पे दिखाया हुआ है, देखिए कलर्स मतलब ग्रीन रेड जो भी मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ कितनी आसानी से चेंज हो रहा है। तो इसी तरीके से आप इसको मतलब ऑल इन वन समझ लो भाई, कंट्रोलर बहुत ही ज़बरदस्त है। और दो साल तीन दो साल होने चला होगा, फर्स्ट वीडियो मैंने मतलब फर्स्ट वाली वीडियो जो आसपास थी हमारी, एक दो वीडियो पहले स्टार्टिंग की, वो इसी कंट्रोलर पे बनाई थी मैंने, ब्लूटूथ बॉक्स बनाया था। तो उसका भी वीडियो मैं कमेंट में फ़िलहाल मतलब लिंक डाल दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आप देख लीजिएगा। बाकी ऐसे ही चेंज करके मज़े लो भाई पूरे।
तो भाइयों वीडियो यही तक था। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। अगर इससे रिलेटेड आपको किसी भी तरीके की इन्फॉर्मेशन या जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट करके मुझसे ले सकते हैं। और बाकी मजे लो भाई पैटर्न्स के, तो दीपावली के लिए आपके लिए बेस्ट है। तो पैसा खर्चा करना हर जगह कूड़ा नहीं होता, कभी कभी खर्च कर लेना चाहिए, क्योंकि भाई पैसा यहीं रह जाएगा और हम चले जाएंगे, ठीक है। तो कुछ चीज़ें ज़िंदगी में एंजॉय कर लेनी चाहिए। तो बस इसी के साथ दीपावली की आपको आने वाली दीपावली की मतलब पहले से ही शुभकामनाएं। तो अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Take care, bye bye.